हेलो दोस्तों, नमस्कार, स्वागत है आप सभी लोगों का study IQ. Study IQ के साथ आप लोग जुड़ चुके हैं। मैं शुभम सरधालिया एक और विषय पे, एक और टॉपिक पे बात करने के लिए आ गया हूं। दोस्तों आप चाहें तो इंस्टाग्राम, फेसबुक या टेलीग्राम के माध्यम से मेरे साथ कनेक्ट कर सकते हैं। कोई भी आपका डाउट है, कोई आपकी क्वेरी है, आप यहाँ मुझसे पूछ सकते हैं। जिस विषय पे हम बात करने वाले हैं वो दरअसल केंद्र सरकार की एक बहुत ही महत्वाकांक्षी योजना के बारे में है, जिसका नाम है पर्वतमाला। विस्तार से हम चर्चा करेंगे क्या है ये पर्वतमाला योजना, क्यों इसको शुरू किया गया है और क्या लाभ इसके हिंदुस्तान के नागरिकों को मिलेंगे। दोस्तों study I Q dot com या StudyIQ की ऐप पर आपके लिए बेहतरीन स्मार्ट कोर्सेज अवेलेबल है। अगर आप किसी भी exam की तैयारी कर रहे हैं, चाहे UPSC हो, जुडिशरी हो, बैंकिंग एग्जाम्स हो, स्टेट पीएससी हो, सभी को एग्जाम्स के लिए बेहतरीन कोर्सेज आपको यहाँ पर मिलेंगे। इन कोर्सेज में Enrol करें और आप ये कोड का इस्तेमाल कर सकते हैं S H U B H three three, Shubh thirty three. इस कोर्स की मदद से आपको 33% डिस्काउंट जो है वो StudyIQ के सभी कोर्सेज पे मिलेंगे। तो डेफिनेटली इन कोर्सेज में Enrol करें। इस विषय पे हम बात करने वाले हैं, दरअसल यूनियन फाइनेंस मिनिस्टर, केंद्रीय वित्त मंत्री ने 2022-23 का आम बजट जब अनाउंस किया, उसमें उन्होंने एक घोषणा करी जो थी नेशनल रोपवे डेवलपमेंट प्रोग्राम, जिसको नाम दिया गया पर्वतमाला। रोपवे यानी कि रस्सी के माध्यम से एक जगह से दूसरी जगह जाना। आप सुनकर के ये मत सोचिएगा कि सरकार कह रही है रस्सी पे लटक के जाइए। रोपवे आपने सुना होगा, अगर कभी आप किसी पहाड़ी इलाके में गए हैं, इसको केबल कार, रोपवे या गंडोला के नाम से जाना जाता है। तो केबल के माध्यम से एक ट्रैवल मीडियम को बनाना जो है वो इस योजना का उद्देश्य था, ताकि पहाड़ी क्षेत्रों में जो कनेक्टिविटी है वो इजी हो सके। इस दिशा में केंद्र सरकार ने अपने आम बजट में ये पर्वतमाला योजना जो है इसकी घोषणा करी थी। Rail and air transport networks are limited in these areas. Undoubtedly जो पहाड़ी क्षेत्र है वहां पर रेल मार्ग जो है वो इतना सही ढंग से नहीं बना है। हवाई मार्ग अगर आ, हवाई मार्ग से आप चले भी जाते हैं तो वहां पर एयरपोर्ट बनाने की व्यवस्था नहीं है, और सड़क के माध्यम से जाना भी जो है वो टेक्निकली चैलेंजिंग है, क्योंकि पहाड़ी इलाकों में सड़क बनाने का काम भी जो है वो बहुत ज्यादा डिफिकल्ट हो जाता है। इस वजह से इन एरियाज में ट्रांसपोर्टेशन के एक ऑल्टरनेटिव मीडियम के लिए ये पर्वतमाला प्रोग्राम जो है वो शुरू किया गया है। यहां पर एक चीज समझने की जरूरत है, अभी तक केबल कार्स को सिर्फ और सिर्फ एक मीडियम समझा जाता था टूरिज्म को प्रमोट करने के लिए। जहां पर पर्यटक आते हैं तो टूरिज्म में एक और अट्रैक्शन ऐड करने के लिए वहां पर केबल कार की व्यवस्था की जाती थी। लेकिन पहली बार ऐसा हो रहा है कि सरकार जो है is recognising this cable cars, this ropeways and one alternative mode of travel. अभी तक आपने सुना होगा रोड मार्ग से जाएं, हवाई मार्ग से जा सकते हैं, रेल मार्ग से जा सकते हैं, समुद्री मार्ग से जा सकते हैं, लेकिन अब रोप वे के माध्यम से, रस्सी के मार्ग से आप इसको इस तरीके से समझ सकते हैं, रोडवे, रेलवे वाटरवे, हाईवे और साथ ही साथ रोपवे, रस्सी के माध्यम से एक जगह से दूसरी जगह जाना, इसको एक ऑल्टरनेटिव मींस ऑफ ट्रेवल के रूप में सरकार जो है वो प्रमोट कर रही है। तो किसी भी पहाड़ी क्षेत्र में इस तरीके से रोपवे बना करके एक समय पे काफी सारे लोगों को ले जाया, लाया ले जाया जा सकता है। इवन दो ये टूरिज्म के लिए एक बहुत बड़ी अट्रैक्शन है, लेकिन उसके साथ साथ जो इस इन इलाकों के आम लोग हैं वो इसको एक रिलायबल, एक रेगुलर मोड ऑफ ट्रेवल के रूप में इस्तेमाल कर सकते हैं, जिससे लोकल लोगों को काफी ज्यादा सहूलियत हो सकती है। ये स्कीम जो है इसको केंद्र सरकार इंप्लीमेंट करेगी on a public private partnership model, यानी कि निजी निवेशकों के साथ, प्राइवेट इन्वेस्टर्स के साथ मिलकर के सरकार जो है इस तरीके के रोपवे जो है वो बनाएगी, which will be preferably ecologically sustainable alternative to conventional roads to difficult hilly areas. पारंपरिक तरीके से इस्तेमाल किए जाने वाले जैसे रोल, रोड मार्ग है, रेल मार्ग है, उनकी जगह पे दुर्गम पहाड़ी इलाकों पर जहां पे नॉर्मली पहुंचना मुश्किल है या बहुत सारे हिली एरियाज में प्रॉब्लम आती थी कि वहां पर बाय रोड आप जा तो सकते थे, लेकिन क्योंकि हिली एरिया है तो जो एरिया है वो बहुत ज्यादा कंजस्टेड है, वहां पर कार पार्किंग की समस्या आती थी। लेकिन अब क्योंकि आप रोप वे के माध्यम से ट्रेवल कर रहे हैं, आपको पार्किंग की प्रॉब्लम जो है वो नहीं फेस करनी होगी। ऐसा हमने रिसेंटली देखा, हिमाचल का प्रसिद्ध टूरिस्ट डेस्टिनेशन मैक्लियोडगंज जिसको कहा जाता है, काफी ज्यादा प्रसिद्ध ये पर्यटक स्थल भी है और उसके अलावा बौद्ध धर्म का, बौद्ध धर्म का एक प्रसिद्ध सेंटर भी माना जाता है मैक्लोडगंज। मैक्लोडगंज हिमाचल प्रदेश के अंदर स्थित है, धर्मशाला से होकर के मैक्लोडगंज जाया जाता है। लेकिन मैक्लोडगंज में सबसे बड़ी दिक्कत यह थी कि शहर का इलाका जो है वो कोई बहुत बड़ा नहीं है, इस वजह से यहाँ पर पार्किंग की सबसे ज्यादा दिक्कत थी। इसी वजह से धर्मशाला से मैक्लोडगंज तक एक रोपवे जो है वो तैयार किया गया है। यानी कि अब आप अपने व्हीकल से धर्मशाला तक आए, वहां पर अपनी गाड़ी पार्क करें और रोपवे के माध्यम से मैक्लोडगंज आए, यानी कि एक कन्वीनियंट मेथड ऑफ ट्रेवल भी मिल गया, प्लस पार्किंग जैसी समस्याओं से भी छुटकारा जो है वो लोगों को अब मिल सकता था। उद्देश्य यह है कि दूर दराज के इलाकों में भी मोड ऑफ ट्रेवल हो, लोगों को कन्वीनियंस हो और टूरिज्म को बूस्ट मिल सके। अनडाउटेडली आप जानते हैं कि जो हिल स्टेशंस है, पहाड़ी इलाके हैं, वो हमेशा से पर्यटकों के पसंदीदा रहे हैं, लेकिन प्रॉब्लम ये थी कि वहां तक पहुंचा नहीं जाता था। अब पर्वतमाला परियोजना के तहत अलग-अलग जगहों पर इस तरीके के रोपवेज बनाए जाएंगे जिनकी मदद से दूर दराज के पहाड़ी इलाकों में भी टूरिस्ट जो है वो पहुंच पाएगा। इसमें also include congested urban regions where the conventional mass transit system are not feasible. जैसे मैंने आपको बताया, कुछ इलाके ऐसे हैं जो बहुत ही खूबसूरत हैं, लेकिन वहां पर इलाका जो है वो या तो कंजस्टेड है या फिर वहां तक पहुंचना या पार्किंग की वजह से वहां जा पाना सभी के लिए फिजिबल नहीं था। लेकिन अब इन माध्यमों से एक इजी, कन्वीनियंट और पॉकेट फ्रेंडली मीडियम जो है वो लोगों को ट्रेवल का मिल पाएगा।
स्कीम जो है वो, अ, करंटली काफी सारे स्टेट्स और यूटीज में इंप्लीमेंटेड है। अनडाउटेडली ये स्कीम जो है वहीं पर की जाएगी जहां पे हिली एरियाज हैं, पहाड़ी इलाकों में एक ऑल्टरनेटिव मींस ऑफ ट्रेवल जो है उसको रोपवे को यूज किया जाता है। तो इस वजह से उत्तराखंड, हिमाचल, मणिपुर, जम्मू कश्मीर और पूर्वोत्तर राज्यों में इस, अ, योजना को इंप्लीमेंट किया जा रहा है। इसके तहत या तो परियोजनाएं, अ, ऑलरेडी, अ, अंडर प्रोसेस है या जल्द ही नई नए प्रोजेक्ट्स जो है वो देखने को मिलेंगे। अब उद्देश्य क्या है, महत्व क्या है इस पूरी की पूरी पर्वतमाला योजना का? रोपवे प्रोजेक्ट्स जो हैं are built in a straight line over a hilly terrain. It also results in lower land acquisition cost. सबसे important है, मान लीजिए एक जगह पे आपको रोड बनाना है तो उसके लिए आपको ये पूरा का पूरा लैंड जो है वो एक्वायर करना होगा, लेकिन रोपवे जो है वो टॉवर्स की मदद से हवा के अंदर वायर्स के ऊपर जो है वो केबल कार्स मूव करती हैं, यानी कि अब आपको बहुत बड़े पीस ऑफ लैंड को एक्वायर करने की जरूरत नहीं है, सिर्फ ये पोल्स बनाने के लिए, ये टॉवर्स बनाने के लिए इतना सा एरिया आपको लेना है। यानी कि नॉर्मली आपको ये पूरा का पूरा स्ट्रेच जो है वो रोड बनाने के लिए लेना था, लेकिन अब आपको बहुत ही कम लैंड को एक्वायर करना है, जिस वजह से लैंड एक्विजिशन कॉस्ट जो है वो बहुत कम होगी। यानी कि अब आपको किसी से अगर जमीन लेनी है तो मात्र इतना सा जमीन का टुकड़ा हमको चाहिए होगा जहां पर हम ये टावर स्टेशन जो है वो बना पाएंगे। And despite having a higher cost of construction per kilometer than roadways, ropeway project construction may happen to be more economical than roadways. अगर हम कंस्ट्रक्शन कॉस्ट की बात करें तो हो सकता है रोड बनाने में कम खर्चा आता हो, लेकिन over the period of time जो रोपवे प्रोजेक्ट है वो ज्यादा इकोनॉमिकली वायबल हो सकता है as compare to roadways. Owing to the aerial mode of transportation, ropeways have an advantage over roadways project where ropeways can be built in a straight line over a hilly terrain. अब एक चीज और है, मान लीजिए ये एक पहाड़ी इलाका है, यहां से हमको पहाड़ों को कनेक्ट करना है, तो रोड के माध्यम से इन पहाड़ों को काट करके घुमावदार रास्ते बनाने होंगे या फिर सुरंग आदि खोदनी होगी। लेकिन यही डिस्टेंस अगर हमको रोपवे से ट्रेवल करना है तो बिल्कुल एक सीधी लाइन में दो टावर बनाने हैं, उसके ऊपर एक लोहे की वायर जो है वो मूव करेगी और इसी के माध्यम से ये केबल कार्स मूव करेंगी। यानी कि बनाने में इजी था, कन्वीनियंट तरीका था और एक अट्रैक्शन अलग से, ये एक एडिड एडवांटेज था कि जहां पर भी रोपवे मौजूद होता है tourist tend to go towards those places. इसका क्लासिक एग्जाम्पल है गुलमर्ग। गुलमर्ग का गंडोला जो है वो दुनिया भर में प्रसिद्ध है और टूरिज्म के लिए वो एक अट्रैक्शन है। पर्यटक जो है वो सोच करके जाते हैं कि गुलमर्ग जाना है तो इस गंडोला राइड में जरूर बैठना है। ये जो है डिफिकल्ट इलाकों में पर्यटन को तो बढ़ावा देगा ही, प्लस इन इलाकों में जो लोग रहते हैं उनको एक ऑल्टरनेटिव मीड ऑफ ट्रेवल देगा, जिससे वो मेन स्ट्रीम पार्ट ऑफ एरिया से जुड़ पाएंगे। बहुत बार ऐसा होता था कि लोग दुर्गम इलाकों में रहते थे, पहाड़ी इलाकों में जहां से इजीली आना जाना पॉसिबल नहीं था, तो लोग वंस इन अ वाइल कभी कभार अपने घरों से बाहर दूर शहर तक आया करते थे, जिस वजह से वो मेन स्ट्रीम लाइफ से काफी ज्यादा दूर थे। लेकिन अब क्योंकि एक रिलायबल, एक कन्वीनियंट मींस ऑफ ट्रेवल है, तो मेन स्ट्रीम पॉपुलेशन के साथ में दूर दराज के इलाकों के लोग भी जो है वो जुड़ पाएंगे।
Because only narrowly based vertical supports are required at intervals, leaving the rest of ground free, ropeways can be constructed in the area where land use is intensively competitive. अब बहुत बार ऐसा होता था कि कुछ हमारे हिल स्टेशंस ऐसे हैं जहां पे जमीन का काफी ज्यादा डिमांड है। एग्जाम्पल के तौर पर शिमला अगर आप देखें या कोई भी फेमस टूरिस्ट डेस्टिनेशन, वहां पर होटल्स आदि या कमर्शियल प्रॉपर्टीज बनाने की वजह से जमीन की बहुत ज्यादा मांग है। अब अगर वहां पे आप रोड आदि बनाएंगे तो आपको जमीन की बहुत ज्यादा रिक्वायरमेंट होगी, लेकिन जैसे मैंने आपको पहले बताया सिर्फ छोटा सा जमीन का टुकड़ा चाहिए जहां पर इस तरीके के वर्टिकल सपोर्ट टावर्स बनाए जाने हैं, उसके अलावा कोई भी रिक्वायरमेंट जमीन की नहीं है। तो जितना मर्जी जमीन कंजस्टेड हो या वहां पर जमीन की डिमांड हो, रोपवेज के कंस्ट्रक्शन में ऐसी कोई प्रॉब्लम जो है वो नहीं आती है। तो रोपवे प्रोजेक्ट जो है वो बहुत ही ज्यादा इनोवेटिव प्रोजेक्ट होने वाला है और इसको क्योंकि बजट के अंदर पर्वतमाला योजना का नाम दिया है, पर्वतमाला की तरह ही ऑलरेडी सरकार द्वारा दो और योजनाएं चलाई जा रही हैं, जिसमें एक आती है भारतमाला। भारतमाला के तहत हाईवे जो है वो बनाए जा रहे हैं, डेवलपमेंट ऑफ हाईवेज, और सागरमाला, सागरमाला के तहत जो पोर्ट्स हैं, बंदरगाहें हैं, उनका विकास किया जा रहा है। तो भारतमाला, सागरमाला और अब पर्वतमाला, जिसके तहत रोपवेज अलग-अलग पहाड़ी राज्यों में डेवलप किए जाएंगे। और इसी दिशा में हाल ही में जनवरी के महीने में केंद्रीय मंत्री श्री नितिन गडकरी जी द्वारा ये घोषणा करी गई थी कि 13 नए रोपवेज जो है वो हिमाचल प्रदेश में बनाए जाएंगे। इस पे ऑलरेडी एक वीडियो जो है वो मैं बना चुका हूं, आपको हमारे चैनल पे 13 न्यू रोपवेज इन हिमाचल प्रदेश का वीडियो जो है वो मिल जाएगा। इसके अलावा धर्मशाला से मैक्लोडगंज रोपवे जो है वो हाल ही में स्टार्ट किया गया, इसके ऊपर भी आपको वीडियो StudyIQ पे मिल जाएगा। ये सारे के सारे प्रोजेक्ट्स जो हैं they would be considered under this Parvatmala project. I hope हमको विस्तार से समझ आया होगा ये Parvat Mala Project क्या है, क्या इसकी इंपॉर्टेंस है और किस तरीके से लोगों के लिए ये सहूलियत देगा। दोस्तों अगर आप किसी भी exam के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं, StudyIQ पर अपने लिए बेहतरीन स्मार्ट कोर्सेज आप प्राप्त कर सकते हैं। इस कोड की मदद से शुभ 33 ये कोड का इस्तेमाल कीजिए और 33% तक के डिस्काउंट्स जो हैं वो प्राप्त कीजिए और अपनी प्रिपरेशन को शानदार बनाइए। Thank you very much, all the best, keep working hard, bye bye, take care, जय हिंद।